Kabul पर कब्जे के 22वें दिन मंगलवार को Taliban ने अपनी सरकार का ऐलान किया। मुख्य प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी जानकारी दी। मुल्ला मोहम्मद हसन अखुंद को प्रधानमंत्री बनाया गया है। उनके साथ दो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर होंगे। Taliban प्रमुख शेख हिबतुल्लाह अखुंदजादा सर्वोच्च नेता होंगे, जिन्हें अमीर उल Afghanistan कहा जाएगा। सरकार का नाम इस्लामिक अमीरात ऑफ Afghanistan होगा। यह Taliban की अंतरिम सरकार है। Taliban का कहना है कि समावेशी सरकार के गठन को लेकर चर्चा चल रही है। कारी फसीहुद्दीन को डिफेंस मिनिस्ट्री में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया गया है। उनके नेतृत्व में ही Taliban ने पंजशीर की लड़ाई लड़ी और जीती है। फसीहुद्दीन ताजिक मूल के प्रमुख Taliban कमांडर हैं। तो सैंतीस करोड़ रुपए का इनामी Afghanistan का गृहमंत्री, आपको बता दें, तेरह साल पहले भारत को जख्म दिया था।